Hello viewers, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही आसानी से और झटपट बनने वाले आलू के नाश्ते की रेसिपी। उम्मीद है ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Potato balls बनाने के लिए हमने 1 किलो बॉईल करके मैश किए हुए आलू लिए हैं। इसमें हम ऐड कर देंगे 1 कप बारीक कटी हुई हरी प्याज, साथ ही में ऐड करेंगे 4 tbsp बारीक कटा हुआ हरा धनिया और 2 tbsp बारीक कटी हुई हरी मिर्च। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे 1 tsp जीरा पाउडर, 1 tsp chaat masala, 1 tsp काली मिर्च पाउडर, 1.5 tsp चिली फ्लेक्स, 1.5 tsp नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक। इन सारी चीज़ों को हम आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें बाइंडिंग एजेंट ऐड करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर 6 tbsp cornflour लिया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारे इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हाथों को तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरह से इसका बॉल बनाएंगे। अगर यहाँ पर बॉल का शेप परफेक्ट नहीं आ रहा है तो आप इसमें 1 से 1.5 tbsp जितना कॉर्नफ्लोर और ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने सारे मिक्सचर में से बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए। Potato balls को फ्राई करने के लिए हमने तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। एक बार में पैन में जितने बॉल्स आएंगे उतने हम इसमें ऐड कर देंगे और बॉल्स को फ्राई करते वक्त गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो पैन में जितने बॉल्स आए उतने हमने इसमें ऐड कर दिए और इनकी साइड्स को चेंज करने में हम बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करेंगे। तो तेल में डालने के 1 से 1.5 मिनट के बाद हम इनको उलट पुलट करते रहेंगे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। हमने इन बॉल्स को मीडियम फ्लेम पर 4 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो इनको तेल में से निकालने से पहले हम गैस की फ्लेम को 30 से 35 सेकंड के लिए हाई कर देंगे ताकि ये बॉल्स बाहर से थोड़े क्रिस्पी हो जाए और इनको तेल में से निकाल लेंगे। तो हमें सिर्फ इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक ही इनको तेल में फ्राई करना है।
तो इसी तरह बाकी के बॉल्स को हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे और बीच-बीच में इनकी साइड्स को चेंज करते रहेंगे और तेल में से निकालते वक्त हम गैस की फ्लेम को कुछ सेकंड्स के लिए हाई कर देंगे। तो खाने के लिए तैयार है झटपट और आसानी से बने हुए potato balls. चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।